दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नएनी जैनकारी के वाला के लिए केल निर्मान का उद्योग एक लंबे समय तक चलने वाला उद्योग है इस उद्योग के लिए कुछ बड़े आयोजन की आवशक्ता होती है इसके ले विशेश तरहा के मशीन की आवशक्ता होती है नमस्कार दोस्तों आज हम अपने यूट्यूब चैनल में लेकर आए हैं केल बनाने का उद्योग कैसे शुरू करें इस वीडियो में हम आपको कच्छे पदार्त और मशीनरी की पूरी जानकारी देंगे अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर ले जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे आपको स्क्री करते हैं कील बनाने के लिए आवशक सामगरी इसके लिए काम आने वाली आवशक सामगरी में नेल वायर है इसका प्रियोग करके विबिन तरहा के कील बनाई जाते हैं ये वायर अलग-अलग क्रॉस सेक्षन में पाया जाता है अतहा अपने द्वारा बनाई जाने वले कील के अनुसार वायर खरीद लें कील बनाने के लिए आवशक सामगरी कहां से खरीदें आउनलाइन वेबसाइट का लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है अब मैं आपको कील बनाने की प्रक्रिया बताती हूँ मशीन स्वचलित होने की वज़ा से कील बनने की प्रक्रिया बहुत आसान हो जाती है मशीन के सामने वायर का डायल इस तरह से सेट किया जाता है कि वे घूम सके वायर का एक हिस्सा नेल मेकिंग मशीन में लगा दिया जाता है मशीन के चलने पर उस वायर से कीले खुद बखुद बननी शुरू हो जाती है एक मिनट में कम से कम धाई सो से तीन सो पीस कीले बनती जाती है कील की पॉलेशिंग इसके बाद बनी हुई कीलो को polishing machine में डालना पड़ता है polishing से कीले नई दिखने लगती है इसमें लकडी की भूसी का प्रयोग होता है इसके बाद किसी तरहा के lubricant का भी प्रयोग कर सकते हैं केल बनाने के लिए machinery nail making machine थोड़ी महंगी आती है किन्तु एक बार्यदिये मशीन बेठा ली जाए तो एक लंबे समय तक कील बनाई जा सकती है ये मशीन पूरी तरह से स्वचलित होती है जिसे आसानी से नियंत्रित और नियमित किया जा सकता है कील का निर्मान मुख्यता दो तरह की मशीन से होता है एक में कील बनती है और दूसरे मशीन में ये पॉलिश किया जाता है ये दोनों मशीन एक सेट में आते हैं आप इन मशीनों को ओनलाइन वेबसाइट के माधियम से खरीच सकते हैं वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल चाएगा कर दोनों में आते हैं कर दोनों में आते हैं किल बनानी का व्यपार शुरू करने में लागत इसमें उपयोग होने वाले नेल वायर की कीमत 30,000 से 40,000 प्रती टर्न है और मशीन सेट की कीमत कम से कम 4 से 5 लाग तक की होती है इस तरह से व्यपार शुरू करने के लिए कम से कम 10 लाग रुपे की जरूरत होती है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी सेट अप, मशीनरी आदी सभी चीजें शामिल होता है इस व्यपार को शुरू करने के लिए आपको 1000 स्कौयर फिट की आवशकता पड़ सकती है कील बनाने के व्यपार के लिए लाइसेंस, इसके लिए आवशक लाइसेंस लेना बहुत आवशक है क्योंकि इस उद्योग में पूरा मशीनरी सेट अप हो जाता है लाइसेंस के लिए अपने लोकल अथोरिटी को आविदन पत्र दिया जा सकता है यहां से बहुत जल्द आपको लाइसेंस प्राप्त हो जाएगा कील की पैकेजिंग, इसके पैकेजिंग के लिए जूट के बोरे का प्रयोग बहुत अच्छा होता है कीलें नुकीली होती हैं अधह प्लास्टिक के बैक्स के फटने का डर रहता है पाकेजिंग के समय बाजार के विभिन हाडवेर दुकानों में दिया चाने वली मातराओं को ध्यान में रखें उन्ही मातराओं के अकॉर्डिंग 5 किलो और 10 किलो का पाकेट तयार करें किल बनाने के व्यपार में मुनाफ़ा आठ घंटे रोज मशीन चलने पर दिन भर कम से कम 500 से 600 किलो किले बनाई जा सकती है यदि सभी तरह की मैनुफैक्चरिंग कॉस छोड़ दी जाए तो प्रती किलो ग्राम पर 5 से 6 रुपे का लाप राप्त होता है इस तरह महीने भर में 60,000 से 70,000 तक कमाया जा सकता है किल बनाने के व्यपार की मारकेटिंग इसकी मारकेटिंग हाडवेर मारकेट में की जा सकती है अतहा शेहर के सभी बड़े और छोटे हाडवेर दुकानों में शुरूर में जरा सस्ते दाम पर बेचना सही रहता है मांकेट पकड़े जाने पर पुनहा बाजार की कीमत पर अपना प्रोड़क्ट बीचा जा सकता है दोस्तूं अगर आपको कुछ भी पूछना हो इस वीडियो के बारे में आप हमारे कॉमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं हम आपके मदद करने के लिए हमेशा ही तयार हैं